अगर आपका डिवाइस लॉक हो चुका है और आप उसका पैटर्न नहीं जानते हैं, या आप कोई ऐसा डिवाइस जिसका कि pattern lock unlock करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप इस प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। इसमें मैं आपको दो तरीकों के बारे में बताऊंगा। सबसे पहला जो है वो है फैक्ट्री रीसेट करना। इससे आप अपने डिवाइस को फैक्ट्री रीसेट करके उसको ओरिजिनल कंडीशंस में, अनबॉक्स कंडीशन में ला सकते हैं। उससे आपका जो पैटर्न है वो आपके डिवाइस से हट जाएगा। और दूसरा तरीका है, अगर आप बैकअप पिन के बारे में जानते हैं, आपके डिवाइस में आपने बैकअप पिन जो कि 4 डिजिट का होता है वो कौन सा लगाया था, उससे भी आप अपने डिवाइस को जो है अनलॉक कर सकते हैं। तो चलिए हम इन दो तरीकों के बारे में जानते हैं इस वीडियो में।
हाय गाइस, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें Technical Aanu यूट्यूब चैनल, और जस्ट बगल में आप देखिए एक बेल आइकन है, उसको दबाइए ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच सके आप तक।
Hello dosto, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने एंड्रॉयड डिवाइस का जो पैटर्न लॉक है उसको कैसे अनलॉक कर सकते हैं। आपने देखा होगा कि हम अपने डेटा को सिक्योर करने के लिए या इस रीज़न से कि हमारा डिवाइस अगर चोरी हो जाता है तो उसका डेटा कोई निकाल ना ले, तो इसलिए हम उसको लॉक लगा देते हैं अपने डिवाइस को, ताकि हमारा जो डेटा है वह सिक्योर रहे, कोई उसको सोशल मीडिया पे या ऐसे उसको गलत तरीके में यूज़ ना करे। बट कभी क्या होता है कि हम अपना पासवर्ड जो है इनकेस बहुत कॉम्प्लेक्स लग गया तो भूल जाते हैं, या वैसे भी कभी ना कभी हो सकता है कि हमें अपना जो डिवाइस है वो लॉक हो जाए और उसको हम अनलॉक ना कर पाएँ। तो उस केस में अगर आप अपना डिवाइस को दोबारा से यूज़ करना चाहते हैं तो आप उसको क्या करेंगे, तो इसलिए मैं आपको इसमें बताऊंगा कि आप कैसे अपने डिवाइस का जो पासवर्ड है उसको अनलॉक कर सकते हैं और उसका क्या तरीका है। पहले हम चलिए लॉक लगा लेते हैं अपने डिवाइस को एक बार, उसके बाद फिर उसको अनलॉक करेंगे। हमने पैटर्न लॉक लाइक हमने ये लगा दिया, कंटिन्यू कंटिन्यू। तो अभी हमारा जो है लॉक लग चुका है डिवाइस को। चलिए देखते हैं, तो ये लॉक लगा हुआ है, हम किसी तरह से भी अपने इस डिवाइस को अनलॉक नहीं कर सकते। तो अनलॉक करने के लिए आप अपने डिवाइस को एक बार पावर ऑफ कर लीजिए, बट आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि ये तरीका अप्लाई करने से जो आपका डिवाइस का डेटा है वो सारा चला जाएगा। हाँ, बट आप अपना डिवाइस आप जरूर यूज़ कर पाओगे क्योंकि इसमें सारा वो पैटर्न वगैरह सब कुछ हट जाएगा। तो वो करने के लिए आपको क्या करना है, अपने डिवाइस से ये जो आपके दो बटन्स हैं, अप और डाउन वॉल्यूम, और एक होम की और एक पावर की। होम की दबाइए, पावर की और ये अप की, अप वॉल्यूम की, ये तीनों को इकट्ठे दबाना है। जैसे ही आप ये तीनों इकट्ठे दबाएंगे तो आप इसको तब तक दबा के रखना जब तक एंड्रॉयड की स्क्रीन नहीं आ जाती।
और एंड्रॉयड की स्क्रीन आने में लगेगा थोड़ा टाइम। तो ये आ गई एंड्रॉयड की स्क्रीन। अभी अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको अलग अलग ऑप्शंस दिख रहे हैं, जिसमें से 5वें नंबर पे ऑप्शन है वाइप डेटा और फैक्ट्री रीसेट। तो वॉल्यूम डाउन से आप इस पे आ जाइए और अपना जो पावर की है उसको दबा दीजिए और आपको नो यस इस चीज़ के लिए पूछा जाएगा तो आप उसको यस करके पावर की प्रेस कर दीजिए। तो ये जो है आपका डेटा जो है वाइप कर रहा है, डेटा वाइप कंप्लीट हो चुका है। तो जो आपका पैटर्न था, पासवर्ड था, वो आपका अभी हट चुका है। तो आपका patter lock जो है वो अभी हट गया। तो आपको यहाँ पे देखना है कि अभी रिबूट सिस्टम के लिए लिखा है, तो आप इसको फिर पावर की दबा के रिबूट कर दीजिए। तो अभी ये रिबूट होने के लिए ऑलमोस्ट आपका 2 या 3 मिनट ले सकता है, क्योंकि वाइप होने के बाद पहली बार चलेगा तो रिबूटिंग के बाद थोड़ा टाइम लगता है। तो इसलिए हम अपनी वीडियो को 2 मिनट के लिए या तो पॉज कर लेते हैं या चलने दीजिए ऐसे ही, थोड़ा वेट करते हैं, थोड़े टाइम के लिए पॉज कर लेते हैं। तो अभी हमारा जो डिवाइस है वो रिबूट हो चुका है। तो आपका ये जो सेटअप विजार्ड है, आप इसको नेक्स्ट नेक्स्ट करके एग्री टर्म्स कीजिए। Okay, next next. अगर आप नेम भरना चाहते हैं अपना, नहीं तो नेक्स्ट। पैटर्न या कुछ पासवर्ड सेट भी बाद में करेंगे, skip anyway. Okay, next, again here skip, okay, finish, later. तो लीजिए आपका ये डिवाइस जो है वो अनलॉक हो चुका है। बट अगर आप इस तरीके को एक बार अप्लाई करना चाहते हैं अपने डिवाइस में, तो ऐसा डिवाइस हो जिसमें आपका डेटा ना हो, या ध्यान रखिए कि अगर आप ये चीज़ करते हैं तो इससे जो आपके मोबाइल का जो डेटा है वो सब चला जाएगा। तो हाँ, बट आपका जो डिवाइस है वो अनलॉक हो जाएगा, आप उसको यूज़ कर पाएंगे, बट डेटा जो है वो आप यूज़ नहीं कर पाएंगे। फॉरगेट पिन, अगर आपने यहाँ पे 5 बार अनसक्सेसफुल भर दिया तो आपको यहाँ पे ऑप्शन देगा बैकअप पिन का। तो ये बैकअप पिन वो है जो कि जब आप पैटर्न सेट करते हो उस टाइम पे आप ये 2 बार पिन भरते हो, जो कि 4 डिजिट का होता है। तो ये पिन जो है वो आपको याद होना चाहिए, ताकि अगर आप अपने डिवाइस को दोबारा से ओपन करना चाहते हैं इन केस अगर आप अपना पैटर्न भूल गए। क्योंकि पैटर्न का क्या होता है कि हम जनरली कभी भी डेटा सिक्योर करने के लिए या बच्चे यूज़ ना करें तो इन केसेस में हम ये पैटर्न लगा लेते हैं। कभी कभी बच्चे भी शरारत कर लेते हैं, पैटर्न चेंज कर दिया, तो ऐसे केसेस में आपका जो है अगर पैटर्न ही चेंज कर दिया तो आप फॉरगेट पिन पैटर्न यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अगर किसी और ने कर दिया। बट अगर आपने भूल गए हो तो आपको बैकअप पिन याद होगा तो आप उसको लाइक यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। जैसे मेरे केस में 1364 है तो मैंने डन किया तो मैं डायरेक्टली स्क्रीन अनलॉक पे आ गया, यहाँ पे लाइक स्वाइप दबा दिया तो मेरा ये डिवाइस जो है वो अनलॉक हो गया। अच्छा लगा और कमेंट कीजिए अगर आपका कोई सजेशन है या कुछ आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है। अभी के लिए बस इतना ही। Thank you.